Hello friends, welcome to another episode of CrashedInsanity. आज हम देखने वाले हैं टॉप 5 फ़ोन्स जो 10,000 के नीचे आप ख़रीद सकते हैं। शुरू करने से पहले सब्सक्राइब का बटन दबाइए और बेल नोटिफिकेशन बटन दबाकर अप टू डेट रहिए हमारे हर नए वीडियो अपलोड्स के साथ। शुरू करने से पहले मैं बताना चाहूँगा कि 10,000 से कम के फ़ोन में आपको फ्लैगशिप परफॉर्मेंस तो नहीं मिलेगी, बट ये टॉप 5 फ़ोन्स के साथ आप बड़ी आसानी से सारे वो काम कर सकते हैं जो एक नॉर्मल फ़ोन के साथ करने होने चाहिए। तो शुरू करते हैं टॉप 5 फ़ोन्स। नंबर 5 पे है Lenovo Vibe K5 Note। Lenovo Vibe K5 Note जब आप लेते हैं तो आपको इसमें डिस्प्ले मिलता है 1080p resolution के साथ 5.5 इंच का IPS LCD display. Storage option में आपको 32 GB की स्टोरेज मिलेगी जिसको आप मेमोरी कार्ड के थ्रू एक्सपैंड कर सकते हैं। इसका प्रोसेसर ऑक्टा कोर प्रोसेसर है जो कि 1.8 गीगाहर्ट्ज़ की स्पीड पे चलता है और ये मीडियाटेक ने बनाया है। रैम की बात करें तो इस फ़ोन में आपको 3 GB RAM मिलेगी और कैमरा की बात करें तो 13 मेगापिक्सल का कैमरा आपका प्राइमरी कैमरा होगा और फ्रंट फेसिंग कैमरा आपका 8 मेगापिक्सल का होगा। बैटरी इसमें जो है वो 3500 मिली एम्पियर आवर की बैटरी है जो बड़ी आसानी से आपका एक पूरा दिन लास्ट करेगी। इस फ़ोन में डबल सिम डल सकता है या एक सिम और एक मेमोरी कार्ड डल सकता है। चौथे नंबर पे है Panasonic Eluga Note. Panasonic Eluga Note में आपको एक फुल HD 5.5 inch का डिस्प्ले मिलेगा, साथ में आपको मिलेगी 32 GB की स्टोरेज और 3 GB RAM. Best चीज़ इस फ़ोन की जो है वो है कैमरा, जो कि प्राइमरी कैमरा है 16 मेगापिक्सल का f1.9 aperture के साथ, जिसका मतलब है कि आप लो लाइट कंडीशंस में भी बहुत अच्छी फ़ोटोज़ खींच पाएंगे। फ्रंट फेसिंग कैमरा इतना अच्छा नहीं है इस फ़ोन का, सिर्फ 5 मेगापिक्सल का कैमरा है और बैटरी लाइफ डिसेंट होगी क्योंकि इसमें 3000 मिली एम्पियर आवर्स की बैटरी है और इस फ़ोन में भी आप 2 सिम डाल सकते हैं और मेमोरी कार्ड का स्लॉट इसमें अलग से मिलेगा जिसकी मदद से आप अपनी स्टोरेज बढ़ा सकते हैं। तीसरे नंबर पे है Panasonic Ray Max. Panasonic Ray Max में भी आपको एक फुल HD display मिलेगा। डिस्प्ले का साइज़ इसमें बाकी दोनों फ़ोन से छोटा है। डिस्प्ले इसमें 5.2 इंच का है और आपको इसके साथ स्टोरेज ऑप्शन मिलेगा 32 GB का।
और स्नैपड्रैगन प्रोसेसर के साथ इसमें Adreno 505 GPU है, जो कि गेम खेलने के लिए बहुत ही अच्छा है। अगर हम कैमरास को देखें तो इसका प्राइमरी कैमरा 16 मेगापिक्सल का है और इसका सेल्फी कैमरा 8 मेगापिक्सल का है। बैटरी इसमें सिर्फ 3000 मिली एम्पियर आवर की है, बट क्योंकि इस फ़ोन का स्क्रीन साइज़ थोड़ा छोटा है, बड़ी आराम से आपको एक पूरे दिन से ज़्यादा की बैटरी लाइफ मिल सकती है नॉर्मल यूसेज पर। इस फ़ोन में भी डबल सिम के साथ एक अलग से डेडिकेटेड मेमोरी कार्ड स्लॉट है, जिसकी मदद से आप 2 सिम और एक मेमोरी कार्ड अलग से डाल सकते हैं। दूसरे नंबर पे है Lenovo K6 Power, जिसमें एक फुल HD display के साथ साथ आपको मिलेगा 32 GB onboard storage, Snapdragon 430 का प्रोसेसर, ग्राफिक्स के लिए Adreno 505 और 3 GB RAM. इसके कैमरा 13 मेगापिक्सल प्राइमरी कैमरा है और 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है। बैटरी लाइफ को देखें तो इसमें बड़ी आराम से आपको 2 दिन की बैटरी लाइफ मिल सकती है कम से नॉर्मल यूसेज पर, क्योंकि इसकी बैटरी है 4000 मिली एम्पियर आवर की। इस फ़ोन में भी आप डबल सिम डाल सकते हैं, बट हाइब्रिड सिम स्लॉट होने के कारण से या तो आप इसमें 2 सिम यूज़ कर सकते हैं या एक सिम और एक मेमोरी कार्ड। पहले नंबर पे है Xiaomi Redmi Note 4। Xiaomi Redmi Note 4 में आपको मिलेगा एक फुल HD 5.5 inch का डिस्प्ले, पर 10,000 के नीचे आपको इसमें 2 ऑप्शन मिलेंगे। दोनों ऑप्शन में आपको 32 GB storage मिलेगी, जिसमें स्नैपड्रैगन 625 प्रोसेसर होगा, Adreno 506 होगा, जो कि गेमिंग के लिए बहुत ही अच्छा है। और आपको 2 रैम ऑप्शंस मिलेंगे, या तो आप 2 GB RAM के साथ जा सकते हैं या 3 GB RAM के साथ, वो डिपेंड करेगा आपके बजट पे। कैमरास देखें तो प्राइमरी कैमरा इसका 13 मेगापिक्सल का है और फ्रंट फेसिंग कैमरा 5 मेगापिक्सल का है। दोनों f2.0 aperture के साथ हैं। बैटरी लाइफ की बात करें तो इसकी बेस्ट बैटरी लाइफ होगी, क्योंकि इसमें है 4100 मिली एम्पियर आवर्स की बैटरी और इस फ़ोन में डबल सिम ऑप्शन है, तो या तो आप डबल सिम लगा सकते हैं या फिर एक सिम और एक मेमोरी कार्ड अपनी स्टोरेज को बढ़ाने के लिए। अगर आप ऐसी और वीडियोस देखना चाहते हैं तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ भी ये वीडियो शेयर करें। Thank you and see you next time.